हीज एक्सेलेंसी प्रसिडेंट आफ स्री लंका बिम्स्टेक सदर से देशों के मेरे मित्र और साथी लीडर्स बिम्स्टेक के सेक्रेटरी जनरल नमस्कार आज पांचवी बिम्स्टेक समीट में आप सब से मिलकर मैं बहुत ही प्रसन हूँ बिम्स्टेक की स्थापना का ये 25 वर्ष है इसलिए आज की समीट को मैं विशेश रूप से महत्वपूर्ण मानता हूँ इस लेंडमार्क समीट के परणाम बिम्स्टेक के इतिहास में एक स्वानिम अध्याय लिखेंगे एक्सलेंसीज पिछले दो सालों के चुनवतिपूर्ण माहोल में राशपत्री राजपक्ष ने बिम्स्टेक को कुसल नेतृत्व दिया हैं सबसे पहले मैं उनका अभिनंदन करता हूँ आज के चुनवतिपूर्ण वैश्विक परिपेख्ष में से हमारा ख्षेत्र भी अचुता नहीं रहा है हमारी अर्थ ववस्ताएं हमारे लोग अभी भी कोविड-19 पैंडेमिक के दुस्प्रभावों को जेल रहे हैं पिछले कुछ सप्ताहों के यूरोप के डवलप्मेंट ने अंतराष्ट्य ववस्ता के थाईत्व पर प्रश्ण चिंड़ खड़ा हो गया है इस संदर्ब में बिम्स्टे क्षेत्रिय सहयोग को और सक्रिय बनाना महत्वपून हो गया है हमारी खेत्रिय सुरक्षा को अधिक प्राक्ष्मिक्ता देना भी अनिवार यह हो गया है एक्सलेंसी आज हमारे बिम्स्टे चार्टर को एड़ोप किया जा रहा है एक संस्तागत आर्किटेक्ट्चर की और हमारे प्रयासों के लिए एक महत्वपून कदम है इसके लिए मैं अध्यक्ष महोज़ाय का आभार वेक्तर करता हूँ चार्टर में हमने हर दो साल में समीट मिटिंग्स और सालनावा विदेश मंत्रियों की बैटर का निरेणे लिया है बैश का स्वागत करता हूँ अब हमें अपना ध्यान इस बात पर फोकस करना चाहिए कि इस आर्किटेक्ट्चर को और मजबूत कैसे बनाए जाए जो एक वीजन डॉक्यमेंट तैयार करेगा मैं इस सुझाव से सहमत हूँ बिम्स्टेक हमारी अपेक्षाओं को पूरा करे इसके लिए सच्चीवारे की ख्षमता को बढ़ाना भी महत्वपूर्ण है मेरा सुझाव है कि सेक्रेटरी जनरल पर इस लक्ष की प्राप्ति के लिए एक रोड मैब बनाए यह महत्वपूर्ण कारिया समय और अपेक्षा के अनुरूप पुरा हो इसके लिए भारत सच्चीवालाई के आपरेशनल बजेट को बढ़ाने के लिए वन मिलियन डॉलर की वित्तियस हायता देगा एक्सलेंसी हमारे आपसी व्यापार को बढ़ाने के लिए विम्ष्टेक एप्टिये के प्रस्ताव पर सिग्र प्रगेजि करने आवश्चक है हमें अपने देश के उद्यम्यों और स्टार्ट अप के बीच आदान प्रदान भी बढ़ाना चाहिए इसे के साथ हमें ट्रेड फैसिलिटेशन के छेत्र में इंटरनेशनल नॉम्स को अप्राने का भी प्रहत्ता करना चाहिए इससे इंट्रा बिच्टेक ट्रेड और एकोनोमिक इंटेग्रेशन को भढ़ावा मिलेगा इस संदर्ब में इंडियन काउंसिल फोर रिसर्च अन इंट्रनेशनल एकोनोमिक रिलेशन्स ADV के साथ मिलकर हमारे अधिकारियों की जागरुकता बढ़ाने के लिए एक कारिकम शुरू करने वारा है मैं आशा करता हूँ कि सभी देश के संबंदित अधिकारी इसमें नियन्मित रुप से शामिल होंगे एक्सलेंसी हमारे बीच बहतर इंटिग्रेशन बहतर व्यापार बहतर पीपल टू पीपल सबंदों का मुख्य आधार बहतर कनेक्टिविटी है इस पर हम जितना भी जोड़ दें कम है आज हमने बिम्स्टेक के मास्टर प्लान फॉर ट्रांस्पोर्ट कनेक्टिविटी को एडप किया है इसे तैयार करने के लिए मैं ADB का आभार ब्यक्त करता हूँ हमें इस मास्टर प्लान के सीक्र इंप्लिमेंटेशन पर जोड़ देना चाहिए इसी के साथ कनेक्टिविटी के खेतर में पहले से चल रहे इनिशेटिव पर भी हमें तेजी से आगे बढ़ना होगा बे और बेंगाल में एक कोस्टल सिपिंग इकोसिस्टिम थापित करने के लिए एक कानूनी फ्रेमवर्क शिक्र विख्सित करना आवशक है इलेक्टिसिटी ग्रीड इंटर कनेक्टिविटी को भी चर्चाओं से आगे ले जाकर धरातल पर उतारने का समाय आ गया है इसी तरह रोड कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए भी एक लीगल फ्रेमवर्क की स्थापना महत्वपून है एक्सलेंसीज हमारे छेत्र पर हमेशा से प्राकृतिक आपदाओं का खत्रा रहा है डिजास्टर मेनेजमेंट विशेशकर डिजास्टर रिस्क डियरक्शन पर सहयोग के लिए बिम्स्रेक सेंटर फर वेधर एंड क्लाइमेट एक महत्वपून संस्ता है और इसे सक्रिय बनाने के लिए मैं आप सबका सहयोग चाहूँगा इस सेंटर के कारे को पुनर शुरू करने के लिए भारत तीन मिलियन डॉलर का योगदान करने को तयार है भारत ने हाल में तीसरी बिम्स्रेक डिजास्टर और मेनेजमेंट एक्ससाइज पैनेक्स 21 आयुजित की इस तरह की एक्ससाइजिस नियमित रुपसे होनी चाहिए ताकि हमारे अधिकारियों के बीच डिजास्टर के समय साथ काम करने की इंस्टिटूस्टल व्यवस्ता मजबूत हो एक्सलेंसीज, क्वालिटी एजुकेशन सम्मंदीत, सस्टेनबल डेवलोप्मेंट गोल को प्राप्त करना हम सभी की राष्ट्रिय नितियों का महत्पण हिस्सा है हम नालंदा अंतराष्ट्य विश्व विद्याले द्वारा दी जाने वाली बिम्ष्टेक स्कॉलर्शिप व्योजना का विस्तार करने और उसका दायरा बढ़ाने की दिशा में काम कर रहे हैं हम बंगाल की खाड़ी को कहिंदर में रखते हुए मरीन साइंस पर जॉइंट रीसर्च को वढ़ावा देने का भी प्रहत्ता कर रहे हैं क्रिशिक शेत्र सभी विम्ष्टेक देशों की अर्थवबस्ता का आधार है हमारे बीच वैल्यू एड़ेड क्रिशी प्रोड़क्स की रीजनल वैल्यू चेंज बनाने की अच्छी संभावना है इसके लिए हमने भारत के एक संस्तान राइएस को व्यापक अध्यान करने का कार्य दिया है एक्सलेंसी सुरक्षा के बीना हमारे खेत्र की सम्रुद्धी या विकास सुनिस्थित करना असंभव है काठवन्डू में हमारी चोथी समिट में हमने आतंकवात ट्रांस नेशनल क्राइम और नोन ट्रेडिशनल स्रेट्स के खिलाब क्षेत्रिय कानूनी धाचे को सुरुद्रट करने का निर्ड़ लिया था हमने अपनी लौ एन्फोर्स्मेंट एजेंसिज के बीच सहयोग बढ़ाने का भी फैसला किया था मुझे खुशी है कि हमारा कन्वेंशन टू कॉंबेट ट्रिजम पिछले साल से सक्रिय हो गया है आज की समीट के दोरान हमारे बीच मिच्चियल लीगल असिस्टन्स ट्रीटी और क्रिमिनल मैटर्स पर भी हस्ताक्षर हो रहे हैं इसी तरह के अन इंस्टूमेंट्स पर भी हमें तेजी से आगे बढ़ना चाहिए ताकि हमारी कानूनी व्यवस्ताओं के बीच बहतर समनवे बन सके आज हमारे डिप्लोमेटिक ट्रेनिंग इंस्टिटूर्स के बीच सहयोग के लिए एक समझोते पर हस्ताक्षर हो रहे हैं ऐसा ही एग्रिमेंट हम अपने लौ एंफॉर्स्मेंट ट्रेनिंग इंस्टिटूर्स के बीच भी कर सकते हैं भारत की Forensic Science University अपनी फिल्ड में एक यूनिक वर्ल्ड क्लास संचता है। हम इसमें मिम्स्टेक देशों के पुलीस और Forensic Officials के लिए Capacity Building की व्यवस्था भी कर सकते हैं। Excellencies, आज जब हमारा क्षेत्र स्वास्त और Economic Security की चुनवतियों का सामना कर रहा है। हमारे बीच एक जूरता और सहयोग समय की मांग है। आज समय है बे और बेंगाल को ब्रीज अब कनेक्टिविटी, ब्रीज अब प्रस्परिटी, ब्रीज अब सिकुरिटी बनाने का। मैं आप सब का आहवान करता हूँ कि 1997 में जिन लक्षों के लिए हमने साथ साथ चलने का निरणय लिया था। उनकी प्राप्ति के लिए हम एक नए जोश, नई उर्जा के साथ फिर से अपने आपको सभर्पित करे। प्रधानमति, प्रयूत, चान, ओशा, बिम्स्टेक के अगले अध्यक्षे रुप में मैं थाइलेंड का स्वागत करता हूँ और सुबकामनाई देता हूँ। आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद।